हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा भैंस गायकेब्यानेसेपहले पशुपालक अपने पास कौन सी दवाइयाँ जो ज़रूरी होती हैं वो अपने पास ज़रूर रखें, ताकि यदि पशु में किसी भी प्रकार की इस प्रकार की दिक्कत हो डिलीवरी के समय तो आपको दिक्कत न हो। और कई बार इस प्रकार की भी स्थिति आपको देखने को मिलती है, यदि आपके पशु की डिलीवरी हो रही है, रात के समय हो रही है, उसमें अपने पास यदि नज़दीक यदि कोई पशु चिकित्सक नहीं है तो यदि आपके पास यदि कोई जो Medicine होंगी तो उससे आप अपने पशुओं को आसानी से किसी भी बड़ी बीमारी होने से बचा सकते हैं। यानी वो इमरजेंसी जो Medicine वो अपने पास ज़रूर रखनी चाहिए हर पशुपालक को जो पशु रखता है और जिनकी पशुओं की डिलीवरी होने वाली है। तो यदि डिलीवरी होने वाली है उससे पहले जो Medicine है वो किसी मेडिकल स्टोर से या वेटरनरी मेडिकल से ख़रीद के अपने पास ज़रूर रख लें, ताकि वो काम आएंगी और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। बहुत से पशुपालकों की ऐसी शिकायत थी, मेरे पास इस प्रकार के कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर इस पर एक वीडियो बनाएं, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना करके आज आपको मैं डिटेल से बताऊं। यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को आप पूरी देखना। यदि वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा। अब कौन सी ऐसी Medicine जो रखनी चाहिए वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के आपको मैं चलता हूँ। जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रही हैं ये Medicine अपने पास ज़रूर रहनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको जिस प्रकार से एलम्बिक की Ascal gel जो है ये आपको कहीं पर भी मिल जाएगी, जो कि क्या होता है एक आयनो आयोनिक कैल्शियम है और ये आपके पशु के लिए बहुत सख्त ज़रूरत है, ऑर्गेनिक भी है। इसके बारे में मैं आपको एक अलग से भी वीडियो बना करके दूंगा कि Ascal gel के पशु में क्या क्या फ़ायदे हैं, कितना बेनिफिट है, कौन कौन सी डिजीज़ होने से ये बचाती है। तो इस तरह की जेल अपने पास जो कैल्शियम जो एलएमबी कंपनी की Ascal gel है ये अपने पास ज़रूर रखें, जो 500 ml की आती है। तो ये क्या करना है, जब यदि आपके पशु की डिलीवरी होने वाली है तो यदि डिलीवरी होने से पहले भी आप उस पशु को जिस प्रकार से 5 से 10 घंटे पहले आप उस पशु को दे सकते हैं। आपको लगे कि आपके पशु के 5 से 10 घंटे के अंदर अंदर डिलीवरी होने वाली है तो उसमें आपको ये 500 ml एक साथ Ascal gel उस पशु को पिला देनी है। क्योंकि यदि आप उस पशु को डिलीवरी होने से पहले यदि आप उस पशु को पिला देंगे तो उस पशु के अंदर एनर्जी आएगी, आपका पशु वीकनेस महसूस नहीं करेगा और डिलीवरी के समय आसानी से उसकी डिलीवरी भी हो जाएगी और आपके पशु में एनर्जी भी पर्याप्त मात्रा में होगी और नहीं आपके पशु में किसी भी प्रकार के जो कैल्शियम है उनकी डेफिशिएंसी होगी और नहीं तो मिनरल्स की डेफिशिएंसी आपके पशु में देखने को मिलेगी। क्योंकि ये पशु के आपके पशु को नेगेटिव एनर्जी बैलेंस से भी आपके पशु को बचाएगी, क्योंकि ये ग्लूकोजेनिक है जो आपके पशुओं को एनर्जी प्रदान करेगी। तो इसलिए आप अपने पास ये ज़रूर रखें और उनको 500 सौ एक साथ उस पशु को पिला दें। जब भी यदि आपके पशुओं की डिलीवरी हो जाती है हो जाती है तो उसके बाद जो दूसरी Ascal gel आती है ये ये आपको क्या करना है, उसके ब्याने के बाद या जो ये जेल देने के बाद में आपको 12 घंटे बाद में एक और 500 ml उस पशु को पिला दें एक साथ। तो इससे क्या होगा कि आपका पशु मिल्क फीवर से बच जाएगा, आपके पशु में दूध की कमी नहीं होगी, आपके पशु को किसी भी प्रकार की इस तरह की दिक्कत भी नहीं होगी और आपका पशु आसानी से दूध भी अच्छी मात्रा में देगा। डिटेल से यदि इसके बारे में बताने लग जाऊँगा तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, लेकिन आपको ये उन पशुपालकों को ये अपने पास ज़रूर रखनी है। और रखना है एक इंजेक्शन, जिस प्रकार से ये Vet mate आता है जिसके अंदर साल्ट है क्लोप्रेस्टिनोल साल्ट का जो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन भी आप अपने पास ज़रूर रखें। यदि कई बार ऐसा दिक्कत हो जाती है कि जब भी आप इंजेक्शन लगवाने के लिए बुलाते हैं किसी पशु चिकित्सक को तो उनके पास ये इंजेक्शन यदि उपलब्ध नहीं होता है तो आप उससे ये इंजेक्शन लगवा सकते हैं। यदि आपके पशु में किसी प्रकार की दिक्कत है और यदि आपके पास नज़दीक यदि पशु चिकित्सक है तो उसे भी आप ये इंजेक्शन लगवा सकते हैं। जब भी डिलीवरी हो जाती है तो डिलीवरी के दो घंटे बाद ये आप Vet mate injection उस पशु को लगवा दें। इस इंजेक्शन से देखो पशु को फ़ायदा क्या है कि आपके पशु में जो प्लेसेंटा है, जेर है, वो आसानी से गिर जाएगी, जितना भी कचरा होगा वो अच्छी तरह से सफाई हो जाएगी और पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। पशुओं को पायोमेट्रा से भी आप बचा सकते हैं ये इंजेक्शन लगाने से, यानी किसी भी प्रकार का जो वेजाइनल इन्फेक्शन भी होने से बच जाएगा क्योंकि उसकी अच्छी तरह से वेजाइनल ड्रेसिंग हो जाएगी। तो ये दो एम एल इस साल्ट का कोई भी इंजेक्शन मिले तो ये इंजेक्शन उस पशु को लगवा दें, कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से जे डाल देगा। और इसके साथ ही साथ आपको आयरन की सख्त ज़रूरत होती है, इसलिए आप उन पशुओं के लिए जो Sharkoferrol आती है ये भी अपने पास ज़रूर रखें। इसमें क्या है कि आपके पशु में जैसे डिलीवरी होती है तो उसमें आयरन की सख्त ज़रूरत होती है, डिलीवरी से पहले भी ज़रूरत होती है, डिलीवरी के बाद में भी ज़रूरत होती है, ताकि आपका पशुओं में किसी भी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी बैलेंस या आयरन डेफिशिएंसी उस पशु को न हो। आयरन है, इसके अंदर कॉपर भी है, कैल्शियम भी मिलता रहेगा, तो आप उस पशु को 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम लगातार उस पशु को स्टार्ट कर दें। लगातार 10 से 15 दिन आप ये जो Sharkoferrol है उस पशु को दें ताकि आपका पशु अच्छी एनर्जी बनी रहे और दूध में भी गिरावट नहीं होगी, दूध भी बढ़ेगा आपके पशु का यदि आप Sharkoferrol उस पशु को देंगे तो। ये भी अपने पास कम से कम एक के जी Sharkoferrol ज़रूर रहना चाहिए, जिसकी आपको एम आर पी भी दिख रही होगी, ज़्यादा महंगा नहीं आता, लेकिन ये अपने पास ज़रूर रहना चाहिए। इसी प्रकार Ascal gel के भी बता देता हूँ मैं कितनी एम आर पी का है। ये ढाई सौ रुपये की लगभग एक जेल आती है। लेकिन ये क्या है कि इमरजेंसी जो Medicine है ये ज़रूर रहनी चाहिए। और साथ ही साथ आपके पास जो अच्छी सफाई के लिए जिस प्रकार से यूटेरोटोन है, ये आपको दिख रहा है, जो यूटेरिनिक टॉनिक होता है, ये भी अपने पास कम से कम बड़े पशुओं के लिए 900 ml और छोटे पशुओं के लिए साढ़े चार सौ एम एल अपने पास ज़रूर रखें। और ये भी उस पशु को 100 एम एल सुबह और 100 एम एल शाम लगातार पाँच दिन आप उस पशु को ये यूटेरोटोन भी उस पशु को दें, ताकि यदि आपका पशु जो दूध के अंदर भी गिरावट नहीं आएगी और जब भी यदि आपका पशु हिट में आएगा तो आसानी से कंसीव भी कर लेगा। यदि आप इस तरीके से यदि आप अपने पशुओं को ये जो Medicine आप अपने पशुओं को देंगे तो किसी भी प्रकार की आपके पशु में दिक्कत नहीं होगी। बार बार रिपीट भी होने से भी आप अपने पशु को बचा सकते हैं। इसलिए अपने पास जो यूटेरोटोन है ये भी पशुपालक के पास ज़रूर रहना चाहिए। इसी तौर पर यदि आपके पशुओं को हो सकता है कि कई बार जो Delivery होती है, Delivery होने के दौरान आपके पशुओं को थोड़ा ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। ज़्यादा जोर लगाने के बजाय उससे पशु को क्या है कि उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है तो उसके बचाव के लिए आप उसे जिस प्रकार से Nimesulide and Paracetamol साल्ट का जो इंजेक्शन आता है ये भी अपने पास रखना चाहिए, जिसकी डोज बड़े पशुओं के अंदर पंद्रह एम एल इंट्रामस्कुलर भी लगवा सकते हैं, पंद्रह एम एल इंट्रामस्कुलर। और ज़्यादा से ज़्यादा जिनका बॉडी वेट है उसे बीस एम एल इंट्रामस्कुलर से ज़्यादा आप न लगाएं, ये पंद्रह से बीस एम एल तक इसकी डोज लगती है। तो ये इंजेक्शन भी अपने पास पशुपालकों के पास ज़रूर रहना चाहिए। यदि आप इंजेक्शन भी यदि नहीं लगा सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है आप, लेकिन ये अपने पास कौन कौन सी रहनी चाहिए, Ascal gel ज़रूर रहना चाहिए, Sharkoferrol अब पशुपालक के पास ज़रूर रहना चाहिए, यूटेरोटोन ये भी पशुपालक के पास ज़रूर रहना चाहिए। अब आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और यदि आप अपने पास जो इंजेक्शन भी रखेंगे, यदि नज़दीक है कोई वेटरनरी से संबंधित, तो उससे भी आप ये इंजेक्शन लगवा सकते हैं, तब आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि यदि आपका पशु ब्याने से पहले आपको अपने पास पशुपालक के पास को कौन सी दवाइयाँ बहुत ज़रूरी ज़रूरी ये दवाइयाँ मैंने बताई है, ये ज़रूर रहेंगी तो आप अपने पशु को किसी भी बीमारी से होने से बचा सकते हैं। बड़ी बीमारी से जो मेटाबॉलिक डिजीज़ होती है, जिससे पशुपालकों को बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है, उससे क्या है कि आपके पशु का खाना पीना कम, जुगाली कम, दूध कम, इससे आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए आपको यदि आप हज़ार रुपये के लगभग यदि आप खर्चा करेंगे तो ज़्यादा महंगा नहीं है, हज़ार रुपये के लगभग ये खर्चा हो जाएगा, लेकिन आप अपने पशुओं को ये Medicine देंगे तो आपके पशुओं को बेनिफिट ही मिलेगा। यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इनसे जाके कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। यदि आपने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लगभग ऐसे हैं जो अड़चास से उनचास परसेंट लोग मेरे इस चैनल को देख रहे हैं, लेकिन अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो यदि आप इस चैनल को देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको भविष्य में आने वाले हर प्रकार की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपको अच्छा से अच्छा नॉलेज मिलता रहे। Thanks, धन्यवाद।